नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube चैनल पर। दोस्तों, चैत माह की शुरुआत हो चुकी है तो नवरात्र का पर्व भी शुरू हो चुका है, यानी कि मार्च और अप्रैल का महीना, चैत माह का महीना। तो कौन-कौन से ग्रह प्रवेश विवाह के मुहूर्त हैं वो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। इससे पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं और अभी तक भी आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड की जाती है उसकी नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को मिल सके। चैत्र नवरात्र का पहला नवरात्रा 2 अप्रैल शनिवार को होगा। इस दिन घट स्थापना भी की जाएगी, जिसका शुभ मुहूर्त सुबह छह बजकर एक मिनट से आठ बजकर इकतीस मिनट तक रहेगा। अभिजीत मुहूर्त की बात करें तो 12 बजे से लेकर बारह बज के पचास मिनट तक घट स्थापना कर सकते हैं। नवरात्र के 9 दिनों में माता के 9 स्वरूपों की पूजा की जाती है। तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि अगर आप चैत माह में कोई कार्य कर रहे हैं तो क्या शुभ मुहूर्त है। हालांकि नवरात्र के दिनों में जो है अबूझ मुहूर्त एक तरीके से होता है, आप कोई भी कार्य की शुरुआत नवरात्र में कर सकते हैं, उसके लिए आपको किसी मुहूर्त की ज़रूरत नहीं होती है। तो सबसे पहले बात करते हैं, अगर आपके घर में कोई बच्चा पैदा हुआ है और उसका नामकरण आपने करवाना है तो किस-किस दिन आप करवा सकते हैं, कौन से शुभ मुहूर्त हैं। तो चैत में बच्चों के नामकरण के लिए कुल 6 शुभ मुहूर्त बने हुए हैं। अप्रैल की 1, 3, 6, 10, 11 और 15 तारीख को नामकरण जो है किया जा सकता है। ये बहुत ही शुभ मुहूर्त हैं। अगर आपके घर में विवाह है तो विवाह की बात करें तो चैत माह में शुभ विवाह के लिए केवल 2 ही शुभ मुहूर्त हैं। शादी विवाह के लिए 15 अप्रैल और 16 अप्रैल को शुभ मुहूर्त बना हुआ है और चैत माह में 26 अप्रैल को गृह प्रवेश आप कर सकते हैं। 26 अप्रैल का दिन गृह प्रवेश के लिए सबसे शुभ है। तो ये थे दोस्तों आप लोग के लिए कुछ मुहूर्त। हालांकि आप नवरात्र के दिनों में जो 9 दिन तक नवरात्र चलते हैं उस टाइम पे आप चाहे घर प्रवेश करना हो, विवाह हो या कोई भी शुभ कार्य की शुरुआत करनी हो, आप इन दिनों में कर सकते हैं। नवरात्र में शुभ मुहूर्त देखने की ज़रूरत नहीं होती है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे इसी तरीके की और नई जानकारी के साथ। तब तक बने रहिए चैनल पर। धन्यवाद।